तो फाइनली digital currency परचेस करने के लिए सीबीडीसी एप्लीकेशन एक बार फिर से ICICI Bank की तरफ से जारी कर दिया गया है सभी लोगों के लिए। और आज के इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि ICICI Bank के इस एप्लीकेशन को कैसे download कर सकते हैं, कैसे registration कर सकते हैं। जो हमारे रेगुलर व्यूअर होंगे उनको पता होगा कि हमने पिछली वीडियो में भी लिंक प्रोवाइड कराई थी, लेकिन अब जो है हमने एक एक करके सारे बैंकों के जो एप्लीकेशन है वो प्रोवाइड कराने का फैसला किया है। तो कल मैंने IDFC first bank की जो एप्लीकेशन प्ले स्टोर के ऊपर रिलीज हुई है तो वो मैंने आप लोगों को बताया था कि कैसे download करना है, कैसे registration करना है और किस तरीके से आप जो है रिक्वेस्ट कर सकते हैं pilot program के तहत registration के लिए। तो आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे कि ICICI Bank में किस तरीके से आप एप्लीकेशन download करेंगे और किस तरीके से आप जो है इसमें registration कर पाइएगा। तो सबसे पहले ये रहा आपके सामने ICICI Bank का digital currency cbdc application. इसको आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक मिलेगी ना, उस लिंक पे जाइएगा जो कि ICICI Bank का ऑफिशियल लिंक है, वहां पर ही आपको download करने का नीचे में ऑप्शन मिल जाएगा। और अगर आप नहीं चाहते हैं तो आप हमारे telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर हमने अपलोड कर दी है, आप वहां से भी download कर लीजिएगा। telegram चैनल की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस एप्लीकेशन की भी लिंक ICICI Bank की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने दे दिया है। अब यहाँ पर आपको registration करना है टीएनसी एक्सेप्ट करने के बाद। तो यहाँ पर जब आप registration करोगे तो यहाँ पर pilot program जो है फुल शो करेगा। अब ये pilot program फुल इसलिए शो कर रहा है दोस्तों कि इसमें जो है एक लिमिट दी गई थी आरबीआई की तरफ से, SBI, Yes Bank, IDFC first bank और ICICI Bank, सिर्फ चार बैंक को ही अभी अनुमति मिली थी। तो इसको जो है लिमिट दी गई थी कि इतना ही यूजर्स को देना है pilot program के तहत, तो वो जो है कंप्लीट हो चुकी है। अब इसमें कंप्लीट हो चुका है लेकिन आईडीएफसी में कंप्लीट नहीं हुआ है, तो आप वहां पर ज्वाइन कर सकते हैं। जरूरी नहीं है कि आपका जो, जैसे आईडीएफसी का अगर आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं तो जरूरी नहीं कि आप आईडीएफसी का कस्टमर हो, लेकिन आईडीएफसी फिलहाल ये कह रहा है कि जरूरी नहीं कि मुंबई दिल्ली में ही आप रहते हो या फिर भुवनेश्वर और, और बेंगलोर में तो ही आपको मिलेगी। आपका अगर अकाउंट है IDFC first bank में तो किसी भी एरिया में हो तो आपको ये एप्लीकेशन की pilot program के तहत आपको registration करने के लिए ऑप्शन मिल जाएगी, अप्रूवल मिल जाएगी। तो ज़रूरी नहीं है कि मुंबई दिल्ली में ही है आप तो आप registration कर पाइएगा, किसी भी एरिया में है ICICI Bank के अगर आप अकाउंट होल्डर हैं तो फिर पहले आपको pilot program के तहत अप्रूवल मिलेगी, और अगर आप नहीं है तो दिक्कत नहीं है। सेकेंड जो बैच अपडेट आएगी, जो सेकेंड बैच में pilot program आएगी या फिर बड़े पैमाने पे जो आम लोगों के लिए आ जाएगी, तो उसमें ज़रूरी नहीं है कि आपका कौन से बैंक में खाता है कौन से बैंक में नहीं। किसी भी बैंक के एप्लीकेशन को आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और वैसे भी इंटरफेस की बात करें तो सारे बैंक की प्रोसेस और इंटरफेस लगभग सेम है, हंड्रेड परसेंट हम कह सकते हैं कि सेम है। और आप जो है digital currency आप अपने हिसाब से किसी भी UPI ऐप के ज़रिए, इंटरनेट बैंकिंग के ज़रिए किसी भी तरीके से परचेस कर सकते हो। ज़रूरी नहीं कि आपका जो बैंक है वही से कर सकते हो, बैंक नहीं है तो नहीं कर सकते हो, किसी से भी आप कर सकते हो। तो इसीलिए अगर आप चाहते हो ICICI Bank के digital currency application को इस्तेमाल करना तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स को खंगाल लीजिए और यूज़ करिए। कभी भी pilot program की सेकेंड बैच आ सकती है। जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को हिट जरूर करिएगा। तो ये थी एक शॉर्ट अपडेट ICICI Bank के digital currency application को लेकर। और Yes Bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की एप्लीकेशन जैसे ही रिलीज होती है, जैसे ही हमारे हाथ लगती है, आप लोगों को वो भी दे दिया जाएगा चैनल के माध्यम से। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और हो सके तो telegram चैनल से भी जुड़ जाइए, क्योंकि सबसे पहले अपडेट हम वहीं पर आप लोगों को प्रोवाइड कराते हैं। तो मिलते हैं हम किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त, थैंक यू.